आजकल six-pack और attractive body पाने की चाहत सभी को होती है। इस चाहत को पाने के लिए लोग जिम जाते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन कई बार काफी कुछ करने के बाद भी वैसी muscles नहीं बन पाती जिसकी चाह होती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, जो बहुत जल्दी आकरशक body पाने के लिए drugs और protein powder का सेवन करने लग जाते हैं। शायद आपको पता भी नहों, अगर लंबे समय तक इन दवाओं का उप्योग करते रहे, तो यह आपके शरीर के लिए घातक साबित हो सकता है। तो यार बिना drugs के भी body बनाई जा सकती है, बस आपको जरूरत है सही दिशा निर्देश की, जो कि आज इस वीडियो में बात करेंगे। बात करते हैं सबसे पहले point की, don't lose hope. कई बार बहुत सारे लोग जोश जोश में आकर body बनाने का संकल्प ले तो लेते हैं, लेकिन उतनी ही जल्दी हार मान लेते हैं, तो आपको ऐसा बिलकुल भी नहीं करना है। ये हमको भी पता है और आप लोगों को भी पता है कि body बनाना एक hard process है, इसमें time लगता है। दूसरा point, eat healthy diet, exercise के बाद अगर अच्छी diet ना मिले तो बात नहीं बनती, एक तगड़ी diet अच्छी body के लिए बहुत जरूरी है, मुझे पता है बहुत सारे लोगों के पास उतना पैसा नहीं है कि वे महंगी diet ले सकें, लेकिन आपको निराश होने की जरूरत नहीं है, आप के लिए मैं तगड़ी diet बताता हूँ, pre-workout के लिए आप 3-4 केले खा लें, ये आपको 10-15 रुपये में आसानी से मिल जाएगा, उसके बाद आप जिम कर सकते हैं, केला इसलिए क्योंकि ये एक superfood है, जो तमाम प्रकार के vitamins और minerals से भरा पड़ा है, इसमें potassium, fiber, carbs, healthy fats और vitamin B12 जैसे पोशक तत्व पाए जाते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका वजन तेजी से बढ़े, तो आप केले और दूध का सेवन जरूर करें, दूसरा चीज है चना, चने को आप रात भर भिगो दें और सुबह इसे गुड के साथ खाएं, अगर आप हमेशा ठका हुआ और खुद को कमजोर महसूस करते हैं, तो आपको यह जरूर ट्राइ करनी चाहिए, गुड और चना शामिल करके अपने शरीर को मजबूत बना सकते हैं, गुड आइरन का भंडार है और चना कैलशियम का, ये दोनों तत्व आपके शरीर को खून की कमी और कमजोरी से बचा सकते हैं, और बाकी आलू, डाल, चावल, सबजी, ये तो लाजमी खाना ही है, अगर तेजी से मसल्स बढ़ानी है, तो प्रोटीन की खुराक कम ना होने दे, प्रोटीन आपको केला, दूद, दही, इन सब में परियाप्त मिल जाएगा, अगर आप प्रोटीन पावडर लेने की स प्रोटीन पावडर लेने से बौडी जल्दी बन जाएगी, अगर आप पहली बार जिम स्टार्ट कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको वार्माप से शुरुआत करना चाहिए, इससे आपकी पूरी बौडी गर्म हो जाएगी, वार्माप के बाद अगर आप जिम करते हैं, तो आपके बौडी में स्ट्रेच मारक आने के कम चांस रहते हैं, नहीं तो ये देखने में काफी गंदा लगता है, अब जिम के बाद शरीर बहुत ज्यादा ठक जाता है, जिसके लिए उसे रेस्ट की जरूरत होती है, इसके लिए आपको कम से कम साथ से आठ घंटे की नी पर कोई फर्क नहीं पड़ता, तो भाई इन जैसों के चक्कर में तो कभी मत पड़ना, क्योंकि वीर्य ही आपके पूरे शरीर की उर्जा है, अगर शरीर में उर्जा ही नहीं रहेगी, तो आपको कुछ भी करने का मन नहीं करेगा, तो जरा सोच समझ कर काम करना, अगर इस कम 3-4 लीटर पानी पीना ही है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद.